Hello everyone, welcome back to my youtube channel Lark with me So guys, आज की वीडियो में हम exercise 2.1 से question number first करेंगी ठीक है? So question number first में हमें simply बताना है number of zeros of P into X यानि x-axis पे जो भी point हमारा graph कर टच कर रहा है मैं इंट्रोडक्शन में बताया था कि geometrical meaning of the zero of the polynomial के होता है कि X-axis पे जितनी बार भी जो जितने points पे graph ने टच किया है ना उतनी बार जो number आएगा हमारा कोई भी वो value आती है वही zero of the polynomial आजाती है ठीक है? So यह था जो मेंटे कर में निकोफ zero एक्ससाइज 2.1 इसी पे बेस्ट है So यहाँ पे हमी six part देना है So first part देखिए यहाँ पे यह हमारी x-axis है और यह हमारी y-axis है So x-axis को जो graph है उसने एक बार भी टच ने किया उसने के वल y-axis को टच किया एक बार So answer हमारा क्या हो जाएगा? Zero क्योंकि zero आ गही हमारी zero क्योंकि इसने x-axis को एक बार भी टच ने किया Second में देखिए यह हमारी x-axis और यह y-axis So यहाँ से क्या यह y-axis पे एक बार टच किया और फिर x-axis भी यहाँ पे टच किया So answer क्या जाएगा? x-axis पे एक बार टच किया So zero of the polynomial 1 याँ answer 1 So third part यहाँ से यह x-axis है यह y-axis है So x-axis को एक बार टच किया फिर दो बार यहाँ पे और तीसरी बार यहाँ पे मतलब तीन बार ड्राफ ने जो है x-axis हो टच किया है So zero of the polynomial मतलब हमारा answer हो जाएगा 3 ठीक है? Fourth part देखिए इसमें यह x-axis है और यह y-axis है केवल इसने x-axis को टच किया y-axis को इसने नहीं चुआ और कितनी बार टच किया है एक बार यहाँ पे टच किया और एक बार इस graph दो साइड से मूटा हुआ है देखिया ऐसी है और इसने दोनों बार x-axis को टच किया नगी y-axis को आंसर हमारा क्या जाएगा 2 क्योंकि इसने x-axis को केवल दो बार टच किया है ठीक है इसके बाद फिफ्थ पार्ट है यह हमारी x-axis आ गई और यह y-axis इसमें 0 of the polynomial क्या जाएगा एक बार यहाँ पे टच किया फिर यहाँ से 2 3 और यह 4 ठीक है 4 बार x-axis को टच किया So it means 0 of the polynomial क्या जाएगी 4 हमारा आसर 4 हो जाएगा 6 पार देखिए यह हमारी x-axis है यह y-axis है So यहाँ से एक बार इसे हम बले ही यह ऐसे जा रही है और लाइन पे यही पे टच किया इसने तो हम इसे दो बार नहीं बोलेंगे एक बार ही बोलेंगे क्योंकि यह यहाँ से एक बार टच होगे रोट वापिस चलीगे अगर यह नीचे आती और फिर जाती तब हम इसे दो बोलते So यहाँ पे एक दो और से मैं यही पे 3 So अंसर क्या जाएगा 3 It means 6th part में 0 of the polynomial हमारे 3 है So यह इसका अंसर आ गया है 6th part हमने complete कर लिया है So exercise 2.1 में एक ही question है वो हमने इस वीडियो में complete किया I hope आपको मेरे वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगी So मेरे वीडियो को लाइक करें Share करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें Thank you